तो यार एनिमल मूवी से ranbir kapoor ने सबको ये तो दिखा दिया है कि वो किस लेवल की एक्टिंग कर सकते हैं, लेकिन उनका इम्तिहान अभी ख़त्म नहीं हुआ है, क्योंकि उनकी अगली मूवी है Ramayana, जिसे डायरेक्ट करने वाले हैं दंगल और छिछोरे मूवी के डायरेक्टर नितेश तिवारी। तो यार जैसा कि Ramayana एक ट्रायोलॉजी होने वाली है, तीन पार्ट्स में रिलीज होगी Ramayana. तो Ramayana trilogy से रिलेटेड कुछ नए अपडेट्स निकल कर आए हैं, कुछ नए एक्टर्स जो Ramayana movie से जुड़ने वाले हैं उनको कंफर्म कर लिया गया है Ramayana के अलग अलग कैरेक्टर्स के रोल में। एंड Ramayana के फर्स्ट पार्ट की शूटिंग कब स्टार्ट होगी, कब Ramayana का फर्स्ट पार्ट रिलीज होगा, सेकंड पार्ट रिलीज होगा और कब Ramayana का थर्ड पार्ट रिलीज होगा, ये सारी चीज़ों को डिटेल्स में मैं आज इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो को एकदम एंड तक देखना, एक भी सेकंड स्किप मत करना, क्योंकि जितने भी अपडेट्स मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं वो सारी चीज़ें हंड्रेड परसेंट ट्रू है। तो सबसे पहले Ramayana के इस ट्रायोलॉजी में Star Cast पर बात कर लेते हैं। तो यार जैसा कि हम सब जानते हैं कि इस ट्रायोलॉजी के तीन मेजर रोल्स जो हैं वो बहुत पहले ही ऑलरेडी साइन कर लिए गए थे, जैसा कि ranbir kapoor ऑलरेडी साइन हो चुके हैं लॉर्ड राम के कैरेक्टर में। एंड अब इस चीज को खुद श्री राम भी धरती पर आकर नहीं बदल सकते हैं कि ranbir kapoor लॉर्ड राम का कैरेक्टर प्ले करने वाले हैं। एंड इसके बाद साई पल्लवी सीता माता का कैरेक्टर प्ले करने वाली हैं। And the most interesting rocking star Yash Ravan का कैरेक्टर प्ले करने वाले हैं। ये तीनों स्टार्स के बारे में तो हमें बहुत पहले से पता था, लेकिन इन तीनों के अलावा पांच और एक्टर्स कंफर्म कर लिए गए हैं Ramayana के अलग अलग कैरेक्टर्स के लिए, जिनमें से सबसे पहले हैं नवीन पॉलीसेट्टी। इनको हमने छिछोरे, मिस सेट्टी, मिस्टर पॉलीसेट्टी जैसी मूवीज में देखा है। नवीन पॉलीसेट्टी Ramayana के इस ट्रायोलॉजी में लक्ष्मण जी का कैरेक्टर प्ले करने वाले हैं। एंड इनका चेहरा बहुत ज्यादा फेमस नहीं है, जिसके चलते बहुत ज्यादा लोग डिसअपॉइंट भी हो सकते हैं कि इनको आखिर क्यों कास्ट किया गया लक्ष्मण जी के रोल में। लेकिन मैं यार इसके लिए बहुत खुश हूं कि इनको कास्ट किया गया है, क्योंकि मैंने इनकी एक्टिंग देखी है और जिस तरह का मैं इमेजिन कर पा रहा हूं नवीन पॉलीसेट्टी को लक्ष्मण जी के रोल में, भाई अगर वैसा ही डिलीवर कर देते हैं ये तो hundred percent he will do justice to the character. And अगर आप नवीन पॉलीसेट्टी को नहीं जानते हो अभी तक तो इनकी तीन मूवीज में बताता हूँ। छिछोरे मूवी में इनकी एक्टिंग जाकर देख लो, फिर एजेंट साई नाम का एक मूवी है जो आपको यूट्यूब पर फ्री में अवेलेबल मिल जाएगा, उस मूवी में इनकी एक्टिंग देख लो। प्लस में एक मिस सेट्टी मिस्टर पॉलीसेट्टी नाम की मूवी है जो दो हज़ार तेईस में ही रिलीज हुई थी, उस मूवी को जाकर देख लो। कसम से बोल रहा हूँ आप इनको पसंद करने लगोगे। एंड इसके बाद भाई सनी देओल कंफर्म हो चुके हैं हनुमान जी के रोल में। जी हाँ, Ramayana के इस ट्रायोलॉजी में सनी देओल हनुमान जी का कैरेक्टर प्ले करने वाले हैं। हालांकि ये अच्छी कास्टिंग है, लेकिन मैं चाहता था कि कोई तीस से चालीस साल का एक्टर, कोई यंग एक्टर इस कैरेक्टर को प्ले करे, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि सनी देओल शायद ranbir kapoor के आगे हनुमान जी के रोल में थोड़ा एजेड टाइप लग सकते हैं। हालांकि नो डाउट यार सनी देओल बहुत ही बढ़िया एक्टिंग करेंगे हनुमान जी के रोल में और वो बहुत बेहतरीन एक्टर भी हैं, लेकिन मेरा मन था कि भाई जूनियर एन टी आर को हनुमान जी के रोल में लिया जा सकता था। लेकिन खैर अब तो सनी देओल हंड्रेड परसेंट कंफर्म हो चुके हैं हनुमान जी के रोल के लिए। एंड इसके बाद भाई विजय सेतुपति, इंडियन सिनेमा के one of the most versatile actor, इनको भाई कास्ट कर लिया गया है रावण के भाई विभीषण के रोल के लिए। एंड विजय सेतुपति जो है Ramayana के फर्स्ट पार्ट में हमें देखने को नहीं मिलेंगे, ये डायरेक्ट थर्ड पार्ट में इनका पूरा जो है मेजर रोल होने वाला है। सेकंड पार्ट में हमें इनका थोड़ा सा झलक देखने को मिल सकता है। एंड इसके बाद भाई पता है आप लोग को कि बॉबी देओल को कुंभकर्ण का रोल ऑफर किया गया था, लेकिन इन्होंने अभी हाँ या ना नहीं बोला है। लेकिन रिपोर्ट्स ऐसे आ रहे हैं कि ये ज़्यादातर ना ही बोल सकते हैं, बॉबी देओल रिजेक्ट करने वाले हैं कुंभकर्ण के रोल को। हालांकि मुझे ऐसा लगता है कि अगर ये रिजेक्ट भी कर दे इस रोल को तो Ramayana trilogy में बॉबी देओल को कोई ना कोई कैरेक्टर तो प्ले करना ही चाहिए। इसके बाद लारा दत्ता को कैकेयी के रोल के लिए साइन कर लिया गया है। तो चलिए अब मैं बताता हूं कि Ramayana के इस ट्रायोलॉजी की शूटिंग कब से स्टार्ट होगी और Ramayana के तीनों पार्ट के रिलीज डेट्स कब कब हैं। तो यार फिलहाल तो Ramayana का प्री प्रोडक्शन का काम चल रहा है। Ramayana की फुल फ्लेज शूटिंग स्टार्ट होगी मार्च 2024 से। एंड वी ऑल नो कि Ramayana एक ट्रायोलॉजी होने वाली है, तीन अलग अलग पार्ट्स में Ramayana को रिलीज किया जाएगा। एंड कहा यह जा रहा है कि Ramayana के तीनों पार्ट्स को एक साथ शूट किया जाएगा, मतलब शूटिंग रुकेगी नहीं, एक पार्ट शूट हो जाएगा और वो पार्ट रिलीज हो जाएगा, लेकिन फिर भी Ramayana पार्ट टू पार्ट थ्री की शूटिंग जो है वो कंटिन्यू होते रहेगी। एंड 2025 में हमें Ramayana के ट्रायोलॉजी की फर्स्ट पार्ट देखने को मिल जाएगी। एंड इसके बाद सेकंड पार्ट और थर्ड पार्ट आने में थोड़ा टाइम लग सकता है, क्योंकि सेकंड पार्ट और थर्ड पार्ट में थोड़े वीएफएक्स और सीजीआई वर्क्स ज्यादा यूज किए गए हैं। हालांकि फिर भी 2028 तक हमें Ramayana के इस पूरे ट्रायोलॉजी के तीनों पार्ट्स देखने को मिल जाएंगे। सोर्सेज का ये कहना है कि Ramayana पार्ट वन में हमें सीता माता और श्री राम का मिलन देखने को मिलेगा और Ramayana पार्ट वन के एंडिंग में हमें श्री राम और सीता माता वनवास जाते हुए दिखेंगे। एंड इसी स्टोरी को कंटिन्यू करते हुए Ramayana के पार्ट टू में हमें देखने को मिलेगा श्री राम और सीता माता का पूरा वनवास वाला सीक्वेंस, और पार्ट टू के एंडिंग में हमें देखने को मिलेगा कि रावण सीता माता को उठाकर लंका लेके चला जाएगा। एंड सेम इसी स्टोरी को कंटिन्यू करते हुए Ramayana के पार्ट थ्री में हमें पूरा राम सेतु वाला सीक्वेंस, रावण वध वाला सीक्वेंस, पूरा Ramayana समाप्त होते हुए देखेगा Ramayana के पार्ट थ्री में। तो यार आप लोग Ramayana movie के लिए कितना ज्यादा एक्साइटेड हो और किस एक्टर को इस Ramayana trilogy में देखने के लिए आप लोग सबसे ज्यादा एक्साइटेड हो, कमेंट सेक्शन में आप लोग अपने ओपिनियंस मेरे साथ जरूर शेयर करना। और हाँ, मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो पर लाइक करके हर जगह पर शेयर जरूर कर देना। एंड ऐसे ही और अपकमिंग मूवीज के लेटेस्ट अपडेट्स को जानने के लिए तुरंत मेरे चैनल को Subscribe कर देना। तो मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद।
He's a freaking badass, man.